नमस्कार, स्वागत है आपका टीआरटी इन हिंदी चैनल पर। मैं हरिशंकर। आज की इस video me मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आप किसी भी photo का background ऑनलाइन remove करना चाहते हैं, वो भी मात्र एक क्लिक में, तो आप यह कैसे कर सकते हैं। देखिए, अगर आपको photo एडिटिंग का शौक है या आप Mobile से पासपोर्ट साइज photo बनाना चाहते हैं, तो ऐसे में होता क्या है कि photo का background इरेज करना जरूरी होता है। वहां पर आप किसी भी एक कलर को ऐड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप इस photo को देख पा रहे होंगे, इस photo को इस photo का जो background है वो पूरी तरह से देखिए भरा हुआ है और हम चाहते हैं इस photo का background इरेज हो जाए बिना किसी कट के, जो कि आप फोटोशॉप में कर सकते हैं या बहुत सारे लोग Mobile में भी एप्लीकेशन का यूज करते हैं। लेकिन मैं आपको ऑनलाइन मेथड बताने जा रहा हूं जो कि बहुत ही ज़्यादा आसान है और आपको perfect photo का background इरेज करके देता है। साथ में आप वहां पर photo को एडिट भी कर सकते हैं, background में जो चाहे कलर या किसी प्रकार की photo भी आप ऐड कर सकते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपके अपने Mobile में किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आप यहाँ पर BG Remover लिख के यहाँ पर सर्च कर लीजिए। जैसे आप इस वेबसाइट को सर्च करेंगे, सबसे पहले आपको मिल जाएगा remove डॉट बी जी। आपको इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। वेबसाइट को ओपन करने के बाद इसका इंटरफेस कुछ इस प्रकार का दिखेगा। यहाँ पर आपको अपलोड इमेज पर क्लिक करके अपने उस इमेज को यहाँ पर अपलोड कर देना है जिस इमेज का आप background इरेज करना चाहते हैं। यहाँ पर देख लीजिए आपका photo अपलोडिंग हो रहा है। अपलोड लेने में कुछ समय लग सकता है, जिस प्रकार से आपकी फाइल होगी उस प्रकार से अपलोडिंग में समय लग जाएगा। यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, जैसे ही आपका photo अपलोड हो जाएगा तो यहाँ पर आपका photo का जो background है वो ऑटोमेटिक यहाँ पर remove कर दिया गया है। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे photo का जो परफेक्शन है वो कितना ही क्लियर है। इसके बाद यहाँ पर देखिए, आप चाहे तो इसे ट्रांसपेरेंट में डाउनलोड कर सकते हैं। बस यहाँ पर आपको डाउनलोड पर क्लिक करना है और इसे आप ट्रांसपेरेंट में डाउनलोड करके अपने Mobile में किसी और प्रकार से एडिटिंग में काम कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको चाहिए कि photo के background में कुछ कलर हो या किसी प्रकार का इंटरफेस डिजाइन हो, तो यहाँ पर आपको एडिट का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। आप एडिट पर क्लिक करेंगे। जैसे आप एडिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए photo आपका लोड ले लेगा और नीचे में आपका background आ जाएगा। आप चाहे तो पीछे में background को ब्लर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए बहुत सारे डिजाइन है जो कि आप photo पर ऐड कर सकते हैं। जिसे भी आप चूज करेंगे वो आपके photo का background वहाँ पर ऐड हो जाएगा। फिर यहाँ पर देखिए दोस्तों कलर का भी ऑप्शन आ जाता है। नीचे में देखिए कलर है, तो आप अपने हिसाब से अपने photo में background में कलर दे सकते हैं। कलर में यहाँ कलर को चूज करके जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका photo का जो है वो कलर करेक्शन हो जाता है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं डाउनलोड का। तो ऊपर में डाउनलोड का आपको एक बटन मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे और डाउनलोड इमेज पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे और नीचे में देखिए फिर से आपको डाउनलोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो ये पीएनजी में आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगा कुछ इस प्रकार से। तो यह आपको बेहतर है ऑनलाइन किसी भी photo को एडिट करने के लिए अगर आप उसका background remove करना चाहते हैं। यहाँ पर देख लीजिए photo का जो ऊपर से बाल है और बगल का जो साइड है कॉर्नर है वो बिल्कुल ही perfect तरीके से perfect तरीके से remove कर दिया गया है। तो कुछ इस प्रकार से आप लोग ऑनलाइन अपने photo का background remove कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, आज का यह video बताने का मेरा बस इतना ही पर्पस है कि मैं आपको अगले video में बताऊंगा कि जिनके पास कंप्यूटर नहीं है और उन्हें फोटोशॉप नहीं चलाने आता है तो वो अपना photo पासपोर्ट साइज में किस प्रकार से बना सकते हैं। ए फोर साइज में ऑनलाइन आपको कुछ नहीं करना, बस photo को अपलोड करना है और आपका photo पासपोर्ट साइज में बन के आ जाएगा। आप चाहे तो उसे प्रिंट कर सकते हैं अगर आपके घर पर प्रिंटर है तो। इस इस टॉपिक में मैं आपको अगले video में बताऊंगा। तब तक के लिए गुड बाय, धन्यवाद आपका वीडियो को पूरा देखने के लिए।